नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बताएंगे आपको एक निफ्टी की weekly no loss safest option strategy, जिसमें कि आप एक बहुत ही सिंपल एडजस्टमेंट के द्वारा इस ट्रेड को नो लॉस कर सकते हो। बहुत ही Wide Range भी आपको मिल जाता है वीकली एक्सपायरी में। इस ट्रेड को आप लोग को लेना है निफ्टी की वीकली एक्सपायरी में थर्सडे को दोपहर की तीन बजे नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी के लिए। इस के लिए आपको कोई भी तरीके की टेक्निकल एनालिसिस या चार्ट रीडिंग की जरूरत नहीं है और ये जो है वर्किंग पीपल के लिए भी बहुत ही बढ़िया है क्योंकि इसमें आपको रेगुलर monitoring करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे लेग्स की बात करूँ तो सबसे पहले आपको बाय करना है one lot call option weekly expiry में 550 points out of the money जाके, फिर सेल करना है two lots call option weekly expiry में 600 points out of the money जाके, फिर सेल करना है two lots put option weekly expiry में 600 points out of the money जाके, और फिर आखिरी में बाय करना है one lot put option weekly expiry में 550 points out of the money जाके। तो यहाँ पे एडजस्टमेंट की बात करूँ तो बहुत ही सिंपल है। अगर मार्केट आपकी रेंज में रहता है, जो कि मैं आपको दिखाऊंगा, तो आपको वेट करना है वेडनेसडे को सुबह दस बजे तक, फिर आपको बाय करना है एक लॉट कॉल ऑप्शन और एक lot put option same strike price में, अगर मार्केट रेंज के अंदर रहता है। अगर market close to break even होता है या फिर ब्रेक इवन का जो हिल है वो छूने की कोशिश करता है, जो भी टेस्टेड साइड है उसका दोनों लेग आपको क्लोज करना है, कॉल और पुट दोनों आपको क्लोज कर देना है। तो ये सिंपल सा एडजस्टमेंट आपको करना है। तो चलिए अभी स्टॉक मॉक पे जाते हैं और देखते हैं इस ट्रेड को कैसे आपको डिप्लॉय करना है और कैसे इसका एडजस्टमेंट करना है। तो अभी देखते हैं इसको कैसे डिप्लॉय करना है। तो फर्स्ट ऑफ फरवरी को हम आ गए हैं, यहाँ पे तीन बजे हम लोग सिलेक्ट कर लेते हैं। तो तीन बजे इस ट्रेड को डिप्लॉय करना है। स्पॉट प्राइस लगभग twenty one thousand seven twenty के आसपास है। तो यहाँ पे एक्सपायरी है एट्थ ऑफ फरवरी का। तो हम पहले जो है six hundred points put side में जाते हैं। तो twenty one thousand one hundred पे मैंने यहाँ पे जो है सेल कर दिया दो लॉट, और फिर जो है twenty one thousand one fifty में बाय करना है मुझे वन लॉट। तो ये मेरा पुट साइड है और वही सिमिलरली कॉल साइड में भी twenty two thousand three hundred पे मैंने यहाँ पे सेल कर दिया है दो लॉट, और फिर twenty two thousand two fifty में मैंने सेल कर दिया है वन लॉट बाई। तो यहाँ पे अभी आपको क्या करना है, आपको आप देख सकते हो मार्जिन यहाँ पे one point six eight lakh का लग रहा है। ब्रेक इवेंट्स काफ़ी वाइड है, twenty one thousand twenty और twenty two thousand three seventy nine का है। तो एक एक दिन करके यहाँ पे मैं यहाँ पे बैक टेस्टिंग कर रहा हूँ इसको। जब तक जो है वेडनेसडे नहीं आता तब तक आपको कुछ नहीं करना है, और या तो कि जब तक आपका ब्रेक इवन क्रॉस ना कर जाए। तो यहाँ पे जो है वेडनेसडे को लगभग यहाँ पे दस बजे के आसपास हम लोग आ गए हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो रेंज के अंदर ही है। तो आपको क्या करना है, बहुत ही सिंपल चीज़ करना है। आपका जो बाई लॉट्स है, आपको जो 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 भी आपने बाई किया था वो एक एक लॉट करके इंक्रीज कर देना है। इस साइड में हमने बाई कर लिया है पुट साइड में एक लॉट इंक्रीज, और सिमिलरली कॉल साइड में भी हम बाई कर लेते हो। तो जैसे आप करते हो आप देख सकते हो कि ये आपका पूरा जो ट्रेड है वो बिल्कुल लॉस फ्री बन गया है, नो लॉस स्ट्रेटजी बन गया है। तो अभी हम लोग और एक वीक देख लेते हैं जो है जनवरी इलेवेंथ की वीक। यहाँ पे भी लगभग तीन बजे हम इस ट्रेड को लेंगे निफ्टी की एक्सपायरी में। तो 21,652 यानी 21,700 पकड़ के चलते हैं। तो 21,000 में हम जो है यहाँ पे एटीन्थ जनवरी की एक्सपायरी में 21,000 में जो है पहले तो सेल कर देते हैं दो लॉट, फिर 21,050 में वन लॉट बाई कर लेते हैं। उसके बाद कॉल साइड में भी 21,700 से 600 पॉइंट्स दूर यानी 22,300 पे यहाँ पे सेल कर देते हैं दो लॉट और 22,250 में वन लॉट बाई कर देते हैं। तो ऐसा कुछ आपका स्ट्रैटेजी बन जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्राइडे आ गया है, मंडे आ गया है, ट्यूसडे भी आ गया है और वेडनेसडे सुबह की लगभग 10 बजे यहाँ पे आपको क्या करना है, बाई कर लेना है एक और एडिशनल लॉट। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि आपका ट्रेड जो है ज़ीरो लॉस हो गया है। अभी अगर मान लीजिए आपका ट्रेड जो है ये ब्रेक इवन के बाहर चला जाता है, तो अगर ये हिल साइड को क्रॉस करके ब्रेक इवन के बाहर जाता है तो उस साइड को आपको क्लोज कर देना है। अगर कॉल साइड में जाता है तो आप कॉल साइड को क्लोज कर दीजिए, अगर पुट साइड में जाता है तो आप पुट साइड को क्लोज कर दीजिए। हालांकि ये जाने का जो प्रोबेबिलिटी है, ब्रेक, ब्रेक इवन काफ़ी वाइड है, तो ब्रेक इवन क्रॉस करके जाने का प्रोबेबिलिटी बहुत ही ज़्यादा कम है। तो अगर बाई चांस ये क्रॉस करता है तो आप उस साइड को जो है क्लोज कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये स्ट्रैटेजी आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको इससे भी बढ़िया Premium Strategies जानना है जो कि वर्किंग पीपल के लिए बहुत ही परफेक्ट है, तो आप हमें नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो हम लोग इस वीडियो को यहीं पे करते हैं ख़त्म।